Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTION. देखो आज हम नाइन्थ क्लास का पहला चैप्टर करेंगे नंबर सिस्टम। ठीक है, तो भैया पहला दिन है आज तुम लोग का नाइन्थ क्लास का, तो सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन, तुम लोगों ने सबने बहुत मेहनत से पढ़ा होगा और बहुत अच्छे नंबर भी आए होंगे। ठीक है, चलो अब हम टाइम वेस्ट नहीं करते, नंबर सिस्टम पढ़ते हैं। देखो नंबर सिस्टम में सबसे पहले हम पढ़ते हैं नेचुरल नंबर्स के बारे में। थोड़ा सा मैं इसका इंट्रोडक्शन देती हूँ, फिर हम लोग एक्सरसाइज पे आएंगे। ठीक है, देखो नंबर सिस्टम क्या होता है, सॉरी नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं बच्चों। अगर मैं तुम लोगों को बोलूँ कि सब मुझे, जहाँ पे तुम लोग बैठे हो, तुम मुझे नंबर्स सुनाओ, ठीक है, तो सब बच्चे क्या पढ़ना शुरू करेंगे, वन टू थ्री फोर। ठीक है, सबने ऐसे ही बोला। चलो, जो नंबर्स तुम्हारे मुंह से नेचुरली निकल गए वो तुम्हारे नेचुरल नंबर्स हो गए और ये जाएगा तुम्हारा इन्फिनिटी तक। ठीक है, अब देखो नाइन के बाद क्या हुआ, तुम्हें अगले नंबर के लिए क्या चाहिए, एक ज़ीरो की ज़रूरत है, तो यहाँ पर तुम इनकम्प्लीट हो रहे हो, है कि नहीं। ठीक है, उसके लिए क्या हुआ, देखो ज़ीरो तो इस लिस्ट में है ही नहीं, तो हमें नए नंबर्स की ज़रूरत पड़ी, उनका नाम क्या रखा हमने, होल नंबर्स। ठीक है, अब देखो होल नंबर्स में क्या है, अब ये ज़ीरो से शुरू होता है, ज़ीरो वन टू थ्री, ये जाएगा तुम्हारा इन्फिनिटी तक। ठीक है, क्लियर है। तो जब देखो तुमने ज़ीरो को ले लिया, अब ये तुम्हारा पूरा ये कंप्लीट हो गया, है कि नहीं, तो इसलिए इसका नाम होल नंबर्स पड़ गया। याद रहेगा नेचुरल नंबर्स में तुम्हारा वन से शुरू होता है, नेचुरल नंबर्स में ज़ीरो से शुरू होता है। ठीक है, अब देखो नए नंबर्स आए, जैसे सब उनको बोला गया निगेटिव नंबर्स। ठीक है, तो अब नई एक ब्रांच आ जाती है, वो होते हैं इंटीजर्स। ठीक है बच्चों, इंटीजर्स में क्या क्या पाया जाता है तुम्हारा, पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स। ठीक है, नेगेटिव नंबर्स, ज़ीरो और पॉजिटिव नंबर्स। ठीक है, जैसे कि माइनस थ्री, माइनस एट, ठीक है, माइनस थ्री सेवेंटी सिक्स, कोई भी नेगेटिव नंबर्स होगा वो भी ज़ीरो भी पॉजिटिव नंबर ले लो, वन थाउजेंड ले लो, सेवन फिफ्टी सिक्स ले लो, कोई सा भी पॉजिटिव नंबर्स, ये सब तुम्हारे इंटीजर्स में आ गए। ठीक है, अब देखो बच्चों एक और तरीके का नंबर अभी हम पढ़ते हैं, वो है तुम्हारा रैशनल नंबर्स। ठीक है, अब रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, ऐसे नंबर जो तुम पी बाय क्यू के फॉर्म में लिख सको, जैसे कि, और दोनों इंटीजर्स होने चाहिए। ठीक है, बस एक कंडीशन है कि क्यू तुम्हारा ज़ीरो ना हो। ठीक है, अब देखो अगर मैं बोलूँ थ्री बाई सेवन, दोनों इंटीजर्स हैं और तुम्हारा डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब yes this is a rational number. ठीक, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, अगर मैं इसको कर दूं माइनस थ्री बाई सेवन, क्या ये एक रैशनल नंबर है? तो देखो ये भी एक integer, minus three by negative number integer, ये भी एक इंटीजर, और ये ज़ीरो नहीं होना चाहिए, तो इसका मतलब यस अगेन ये भी हमारा एक रैशनल नंबर है। ठीक है, क्लियर है। चलो अब बात करते हैं ज़ीरो की बच्चों।
ये बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, ये बताओ ज़ीरो क्या एक रैशनल नंबर है? तो देखो मैं ज़ीरो को ज़ीरो अपॉन वन लिख सकती हूँ, है ना? तुम ज़ीरो को ज़ीरो बाय थ्री फिफ्टी भी लिख सकते हो, है कि नहीं? इसका मतलब मैं इसे पी बाय क्यू के फॉर्म में लिख सकती हूँ, ठीक है? और ये देखो ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब yes zero is a rational number, याद रहेगा, ठीक है? चलो अब हम आ जाते हैं अपने Exercise 1.1 पे। देखो इसका पहला क्वेश्चन है, is zero a rational number? वही क्वेश्चन आ गया, क्या ज़ीरो एक रैशनल नंबर है? तो देखो बच्चों, ज़ीरो को तो रैशनल नंबर्स क्या होते हैं जो तुम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सको, वो तुम्हारे रैशनल नंबर्स। एक कंडीशन क्या, Q should not be equal to zero, और ये दोनों इंटीजर्स होने चाहिए, ठीक है? अब तुम ज़ीरो को ज़ीरो अपॉन वन लिख सकते हो, ये भी इंटीजर, ये भी इंटीजर, और ये तुम्हारा डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब yes this is a rational number. एक और ट्राई करते, zero upon three fifty six लिख सकते हो? हाँ लिख सकते हैं भाई हम इसको, क्योंकि इसका आंसर भी ज़ीरो ही है। इसका मतलब कि देखो हमने दोनों कंडीशन में देख लिया कि yes zero is a rational number, ठीक है, क्लियर है? क्या लिखोगे? Yes we can write it like P by Q, ठीक है। सेकेंड पे आ जाओ, write six rational numbers between three and four. भाई तीन और चार के बीच में छह रैशनल नंबर्स निकालो। तो देखो कैसे कर सकते हैं, थ्री और फोर के बीच में कैसे निकालोगे रैशनल नंबर्स? देखो मैं थ्री को अगर मैं ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई करती हूँ, ठीक है, और ऐसे ही मैं फोर को ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई करती हूँ। देखो टेन अपॉन टेन का मतलब क्या होता है, वन होता है, है कि नहीं? देखो बच्चों मैंने इसको टेन अपॉन टेन के फॉर्म में क्यों लिखा है, क्योंकि अगर मैं इसको थ्री इंटू वन करूँ, कर सकते हैं हम किसी भी नंबर को, है ना? तो मैंने अगर हम टेन अपॉन टेन लिखते हैं इसका मतलब भी वन ही होता है, है कि नहीं? तो अब देखो ये कितना हो जाएगा, थर्टी बाय टेन, देखो सेम नंबर से करना ऊपर नीचे, ठीक, ये कितना हो जाएगा फोर्टी बाय टेन, ठीक है। इसके बीच में निकाल सकते हो रैशनल नंबर्स कैसे, thirty one by ten, thirty two by ten, thirty three by ten, thirty four by ten, और बताओ थर्टी फाइव बाय टेन, और बताओ थर्टी सिक्स बाय टेन। तो देखो कितने नंबर्स आए, one two three four five six, छह नंबर्स आ गए। ऐसे तुम कितने भी नंबर्स निकाल सकते हो, ठीक है, क्लियर है। देखो ऐसे अगर ज़्यादा नंबर्स निकालने तो इसे हंड्रेड अपॉन हंड्रेड कर दो कि ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी कर दो, ठीक है, क्लियर है। और देखो सब बच्चों के हो सकता है आंसर्स वेरी करें, ज़रूरी नहीं है तुम लोग के सबके आंसर्स सेम आए, ठीक। चलो हम अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री पर।
कह रहे हैं find five rational numbers between three by five and four by five. इन दोनों के बीच में पांच रैशनल नंबर्स निकालो। कैसे निकालोगे बताओ? फिर वही तरीका करो, क्या करेंगे हम, ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई कर दो, ज़्यादा निकालने तो हंड्रेड अपॉन हंड्रेड से कर दो, ठीक है, twenty upon twenty, thirty upon thirty, अपने हिसाब से देख लो कितने रैशनल नंबर्स निकालने हैं। देखो बच्चों क्या हो जाएगा ये, thirty upon fifty, five tens are fifty, three tens are thirty, ये कितना हो जाएगा, four tens are forty, five tens are fifty. इसके बीच में रैशनल नंबर्स निकालो ज़रा, thirty one by fifty, thirty two by fifty, बोलो आगे thirty three by fifty, thirty four by fifty, और बताओ थर्टी फाइव बाय फिफ्टी। थोड़े से और नंबर्स भी आएंगे, ठीक है। बाकी हमें पांच चीज़ें, पांच नंबर्स तुम्हारे पास आ गए हैं, ठीक है, आ रहे हैं ना आराम से समझ में। चलो अब हम चलते हैं इसके लास्ट क्वेश्चन पे, that is question number four. देखो state whether the following statements are true और फॉल्स। तुम्हें बताना है ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। पहला है, क्या हर नेचुरल नंबर होल नंबर होता है? तो देखो देख लेते हैं नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं तुम्हारे, सॉरी नेचुरल नंबर्स कहाँ से स्टार्ट होते हैं, वन से स्टार्ट होते हैं। One two three four, list तुम्हारी चलती जाएगी, ठीक। होल नंबर्स क्या होते हैं, जीरो से स्टार्ट होते हैं, वन टू थ्री, लिस्ट वाइज चलती जाएगी इन्फिनिटी तक, ठीक है। तो देखो क्या सारे नेचुरल नंबर्स होल नंबर्स होते हैं? होते हैं, सारे नेचुरल नंबर्स होल नंबर्स होते हैं, ठीक है। क्लियर, आगे समझ में? चलो अब आते हैं हम इसके सेकंड पार्ट पर। अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि क्या होल नंबर्स सारे नेचुरल होते हैं, तब आंसर तुम्हारा जीरो नो होगा। क्यों? क्योंकि जीरो होल नंबर होता है लेकिन नेचुरल नंबर नहीं होता है, ठीक है। Every integer is a whole number, her integer whole number होता है। तो देखो बच्चों इंटीजर्स क्या होते हैं, सारे नेगेटिव नंबर्स, सारे पॉजिटिव नंबर्स, ठीक है, इंक्लूडिंग जीरो, ठीक। अब देखो क्या सारे इंटीजर होल नंबर्स होते हैं? अगर मैं लेती हूँ माइनस थ्री को, क्या माइनस थ्री एक होल नंबर है? तो देखो बच्चों होल नंबर कहाँ से शुरू होते हैं, जीरो वन टू, है ना, है कि नहीं? तो इस लिस्ट में माइनस थ्री तो नहीं आया, इसका मतलब ये स्टेटमेंट तुम्हारा फॉल्स हो गया, सारे इंटीजर्स होल नंबर्स नहीं होते, ठीक है। सबका ना तुम लोग को लॉजिक भी पता होना चाहिए, ठीक है। और देखो पहला चैप्टर है, बहुत मेहनत से पढ़ लो, क्योंकि अभी से कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते रहेंगे तो नाइन्थ क्लास ऐसे से मक्खन की तरह निकल जाएगी, ठीक है। चलो, every rational number is a whole number. क्या सारे रैशनल नंबर्स होल नंबर्स होते हैं?
तो देखो बच्चों, अगर मैं रैशनल नंबर लेती हूँ थ्री बाय सेवन, ठीक, देखो ये भी इंटीजर, ये भी इंटीजर और डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब ये एक रैशनल नंबर है। लेकिन क्या ये एक होल नंबर है? तो नहीं बच्चों, ये होल नंबर नहीं है, ठीक है। इसका मतलब your statement is false, all rational numbers are not whole numbers, ठीक है। वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching BRAINO SOLUTIONS.